ते हल्व फ्रेंजड मैं आनिल आज आपको से नेटवर्क सेक्यूरिटीर में कुछ अटेक्स के बारे में बताऊँगा इस स्टेशिन में मैं आपको पिंक स्टेशियोप के बारे में बताऊँगा और किसी particular target computers पे क्या क्या security lose है यह आप जान सकते हैं इस session में मतलब क्या है कि अगर आप एक land में बैठे हुए हैं और उसमें 100, 200, 210, कितने भी computers अगर हैं और आप किसी particular एक computers को find out करना चाहते हैं कि इसमें कौन-कौन से ports open हैं या कौन-कौन सी services हैं, जिनके दुरू आप उस computer पे इंटर कर सकते हो, उस पे attack कर सकते हो, या कौन-कौन सी system ऐसे हैं, जिन पे security compromise है, या security नहीं लगी हुई है, और किस तरीके का port अप है, और कौन सा port open है, ये जानना है, तो इसके लिए आप pink sweep के जरीए इसको find out कर सकते हैं, इसके लिए मैं tools का use करने जा रहा हूँ, एक tool है हमारे पास nmap, nmap tools के तुरू आप किसी particular एक computer या कई सारे computers की instance scanning कर सकते हो, जान सकते हो कि किस टाइप का operating system है, mac address क्या है, उसका कौन-कौन supports आप है, ये सारी information आप जान सकते हो, तो उससे पहले मैं एक और tool का use करना चाहूँगा, जो मैंने भी download किया है, just, IP scanner, ये IP scanner है, इसको मैं open करता हूँ, और ये, इस IP scanner को install करता हूँ, next, next, close, ये, ये install हो गया है, अब इस IP scanner के थूँ, मैं actually find out करना चाहता हूँ, कि मेरे इस पूरे network में, land में, कितने computers ऐसे हैं, जो open है, या जिन से communication हो रहा है, इसको बोलते हैं, mapping करना, IP address को live system से map करना, और यह यहाँ पर मैं scan कर रहा हूँ, start scanning, so first, first computer scan करके दिखाया है, यह first one IP address है, जो scan करके दिखाया है, हमारे network में live है, एक और यह system मिला, 41, 51 मिला, 57, यह देखे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि आपके network में, कितने system live है, एक software है, IP scanner, angry IP scanner, जो आपके LAN में, तुरंट, find out करके दिखा देगा, कि आपके system, कितने number of computers हैं, जिन से आपका communication हो रहा है, अब मैं यहाँ पर एक computer को target करता हूँ, उसकी details जानता हूँ, किसी भी computers को pick करते हैं, जैसे, यहाँ पर यह एक computer है, इस computer का hostname है, पंकज, जिसका IP address है, 192.168.88.67, अब इसको मैं इसकी details जानना चाहता हूँ, यह मेरे पास एक nmap software है, उस IP angry scanner से मैंने find out किया कि आसपास कौन से computers live हैं, उसमें से एक मुझे मिला 192.168.88.67, इस computer को मैं scan करता हूँ, scan पे click करता हूँ, scanning कर रहा है, यह देखे, starting and map 6.4, standard time, और port discover कर रहे हैं, कौन-कौन से open port इसको मिले हैं, 3389 मिला है, 445 मिला है, 139 मिला है, 135 मिला है, अभी scanning चल रही है, थोड़ा यह time ले सकता है, 5-7 मिनट का, यह देखे, यहां पे 30% scan हुआ, 65% sync stealth scanning है, TCP sync packet भेज रहा है, और उससे वो deep scanning करके, गोपनी चीज़े निकाल के बाहर लाएगा, सिस्टम की, स्क्रिप्ट इसमें पड़ी हुई है, जो scanning के लिए use होती है, तो starting ARP ping किया है, इसने 12 बजे, और एक port find out किया है, completed ARP scan, और DNS scanning किया है, resolution किया है, फिर stealth scanning हुई है, discover किया है, कितने ports open है, तो आप नीचे आएगे थोड़ा scroll करके, तो यहां पर आप OS scripting OS से related detection किया है, scanning किया है, तो यहां पर निकाल के लाएगा कि 135, 13945, यह सारे के सारे ports open है, जो किस लिए है, इसके लिए आगे भी detail दी हुई है, और version कौन सा use हो रहा है, Microsoft Windows RPC version use हो रहा है, system का Mac address क्या है, और उस Mac address कौन सी company का Mac address है, वो दिया हुआ है, Gigabyte Technology Company का है, और warning में दे रहा है, OS scan, results may be unreliable, because we could not find at least one open or one closed port, तो थोड़ा सा unreliable हो सकता है, मतलब आप यह कह सकते है, 70-60% information यह close to host होती है, मतलब 70% information correct होती है, और running OS कौन सा है, Microsoft Windows 7 है, या phone, vista, to get, इसमें से कोई भी operating system हो सकता है, OS क्या है, Windows 7 professional, आगे detail भी दी हुई है, क्या क्या हो सकता है, OS की detail आगे दी हुई है, दिन आप नीचे service pack भी दिया हुआ है, और कब से OS चल रहा है, उसकी detail भी दे रखा है, यहां पर, network distance 1, मतलब directly हमसे जुड़ा हुआ है वो, एक hope है बीच में, वो switch भी हो सकता है, या कोई router भी हो सकता है, TCP sequence prediction, आगे detail दे रहा है, आप service info OS CP version, then host script result में आप देख सकते हैं कि पंकज, यह इसका need bios name है, work group में system है, और यह detail है, दे नीचे और आई आई आप computer name भी पंकज है, need bios name bunkers है, और group this this this, और आप ports में जाएंगे, ports में आप detail देख सकते हैं यहां पर, then topology आप देख सकते हैं, यह मेरा system है, और यह computer है, target computer है, जिसको मैंने scan किया है, then host detail पर जाएंगे, तो यहां पर आप देख सकते हैं, चार services, चार खड़की, यहां पर window दिखा रहे है, यह window मतलब four windows open है, और यह up time detail दिखा रहे है, कितनी दिए से last boot कब हुआ था, then IP version four address है, six available नहीं, Mac address क्या है, operating system accuracy, window seven professional है, accuracy इस तरह 100% show कर रहा है, पर ऐसा है नहीं, कई बर यह OS की detail गलत सो करता है, then आप देख सकते हैं, अब फिर यहां पर host services पर जाईए, कौन कौन से services on है, देख सकते हैं, तो इस तरीके से आप जान सकते हैं कि, कैसे scanning करते हैं, कैसे detail जान सकते हैं आप, और भी ज्यादा detail यहां से देख सकते हैं, So, इस session में आपने सीखा कि, कैसे किसी target computer को scan करके, या अपने पूरे land में scanning कर सकते हैं, कितने होस्ट आपके live हैं, चल रहे हैं, और कौन कौन से, और उन host में से किसी एक को निकाल के, उसकी detail जान सकते हैं, उसके लिए आपको target का IP address यहां देना पड़ेगा, और types of scanning यहां से select करने पड़ेगे आपको, instance scanning में ने select करी थी, आप TCP ports को select करके आप उसकी detail भी जान सकते हैं, select करने बाद scan करेंगे, so thank you for visiting my blog, इस session में आपने सीखा कि, कैसे एक attack से attack करते हैं, किसी system पे, उसकी some information related to host, operating system, mac addresses, इनकी information आप इस scanning के तूरू जान सकते हैं, इससे बचने के क्या कर सकता है, firewall on करके रख सकता है, antivirus update करके रख सकता है, और IP security वगेरा लगा सकता है, जिससे कि इतनी detail में scanning ना हो सके, ये ping sweep कोई perform ना कर पाए, उस system पे, इसके लिए वो use कर सकता है, so thank you for visiting my blog.